नमस्कार मित्रों, संधि की महा मैराथन क्लास में आप सभी का स्वागत है। संधि टॉपिक हमने विस्तार से कई वीडियोस में पढ़ लिया है। आज हम AGRICULTURE SUPERVISOR और अन्य जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उनमें आए हुए प्रश्नों पर और कुछ अभ्यास करते हैं। देखिए आज का पहला प्रश्न, निम्न में संधि विच्छेद सही नहीं है। चार ऑप्शंस हैं, इनमें से एक ऐसा ऑप्शन है जिसमें संधि विच्छेद गलत है, बाकी तीन में सही है। देखिए सुरधन ईश से सुरेश शब्द बनेगा। प्रथम पद के अंत में ए है, द्वितीय पद के प्रारंभ में ई है, ए और ई मिलकर ए बना देंगे गुण संधि के नियम से, तो ये तो सही बात है, ये आंसर नहीं हो सकता। ये देखिए रमेश, रमा धन ईश इसका संधि विच्छेद होता है गुण संधि के नियम से ही, लेकिन यहाँ पर राम धन ईश लिखा हुआ है इसलिए ये गलत है। और दो ऑप्शंस को देखते हैं। महेश में महाधन ईश, प्रथम पद के अंत में आ है, द्वितीय पद के प्रारंभ में ई है, तो आ और ई मिलकर ए बना देंगे, महेश बन जाएगा, ये भी सही है। ऑप्शन डी है नागेश, नागधन ईश, प्रथम पद के अंत में ए है, द्वितीय पद के प्रारंभ में ई है, तो आ, ए और ई मिलकर ए बना देंगे तो यहाँ पर भी नागेश बन जाएगा। रामधन ईश से जो शब्द बनेगा वो रामेश बनेगा, रामेश शब्द बनेगा, न कि रमेश। तो ये वाला ऑप्शन है जो गलत है और गलत ही हमारा आंसर होगा, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। स्कूल व्याख्याता 2016 में आया हुआ ये प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अन्वेषण शब्द का सही संधि विच्छेद है। अन्वेषण शब्द के जब हम टुकड़े करते हैं, ये देखिए अन्वेषण, हमने यण संधि में पढ़ा था कि ई उ री री के बाद असमान स्वर आए तो इनका परिवर्तन क्रम से य व र ल में हो जाता है। वही नियम यहाँ पर लागू हो रहा है। अनुधन एषण, प्रथम पद के अंत में उ है और द्वितीय पद के प्रारंभ में असमान स्वर है, तो उ का परिवर्तन व में हो जाएगा और शब्द बनेगा अनु, व में ए, ए जुड़ेगा तो ए षण, अन्वेषण शब्द इस प्रकार से बन जाएगा। तो इसका संधि विच्छेद होगा अनुधन एषण। ये देखिए कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर सी राइट है। ऑप्शन नंबर डी में अनुधन एषण है, लेकिन यहाँ पर दीर्घ उ है, बड़ा उ है, और जो कि कोई शब्द नहीं होता। नियम तो इस पर भी लागू होता है, दीर्घ उ का भी वह होता है, लेकिन अनु कोई शब्द नहीं होता, अनु उपसर्ग होता है जिसका अर्थ होता है पीछे।
देखिए तीसरा प्रश्न है, ये AGRICULTURE SUPERVISOR 2013 में आया हुआ प्रश्न था, अनुवेषण शब्द था जो। तीसरा प्रश्न है, समधन हार शब्दों का सही संधि रूप होगा। समधन हार, ये कोई शब्द बनेगा इससे, वो छांटना है हमें चार ऑप्शन में से। समाहार, संहार, सनहार, कोई नहीं। देखिए व्यंजन संधि में हमने पढ़ा था कि प्रथम पद के अंत में मैं हो और द्वितीय पद के प्रारंभ में है इत्यादि वर्ण हो तो मैं का परिवर्तन अनुस्वार में हो जाता है। और जब अनुस्वार लगाएँगे, स के अनुसार लगाएँगे तो संग और हार लिखेंगे तो ये संहार शब्द बन जाएगा। तो इसका सं, ये संधियुक्त पद होगा संहार। ऑप्शन नंबर बी राइट है। चौथा क्वेश्चन देखते हैं, सत्याग्रह शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। ये देखिए सत्याग्रह, सत्य, सत्य धन आग्रह। दीर्घ स्वर संधि जब हमने पहली वीडियो में की थी तब प्रथम पद के अंत में ए था, द्वितीय पद, द्वितीय पद के प्रारंभ में आ था और ए और आ मिलकर आ बनाते हैं। ये में आ जुड़ेगा तो या बन जाएगा और शब्द बन जाएगा सत्याग्रह। तो सत्याग्रह का सही संधि विच्छेद ये ऑप्शन नंबर सी में है, ये हो जाएगा। सद्धनाग्रह, सती धनाग्रह, सद्धनाग्रह, ये अन्य ऑप्शंस हैं जो कि सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, अंतर्निहित शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। देखिए विसर्ग संधि में हमने पढ़ा था, रूत विसर्ग संधि में अं-, अंत धन निहित, यहाँ पर विसर्ग का परिवर्तन र में होगा जो कि अधूरा है, और र नी के ऊपर जाकर अंतर्निहित शब्द बनाएगा इस प्रकार। तो इसका सही संधि विच्छेद होगा विसर्ग वाला एक ही है, ऑप्शन नंबर ए। ये भी कृषि पर्यवेक्षक 2018 में आया हुआ प्रश्न है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दैत्यारी, दैत्य धन अरि संधि विच्छेद का सही संधि शब्द है। दैत्य धन अरि, प्रथम पद के अंत में ए है, द्वितीय पद के प्रारंभ में ए है, तो ए और ए मिलकर आ बनाएँगे, ए धन ए आ बनाएँगे, ये में आ जुड़ेगा तो दैत्यारी शब्द बन जाएगा। ये एग्जाम्पल भी देखा था हमने, और दैत्यारी है ऑप्शन नंबर सी में। सामान्य सा प्रश्न है।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी अच्छा प्रश्न है। कौन से शब्द की संधि विच्छेद गलत है? तीन सही हैं, एक गलत है, अथवा ऑप्शन डी ये भी है कि सभी सही हों। गजेंद्र, गजधन इंद्र, प्रथम पद के अंत में ए, द्वितीय पद के प्रारंभ में ई, ए और ई मिलकर ए बनाएँगे, गजेंद्र शब्द सही है। ममेतर, मम धन इतर, प्रथम पद के अंत में ए, द्वितीय पद के प्रारंभ में ई, ए और ई मिलकर ए बनाएँगे तो ममेतर बन जाएगा गुण संधि के नियम से, यहाँ भी गुण संधि है। आनंदोत्कर्ष, प्रथम पद के अंत में ए, द्वितीय पद के प्रारंभ में उ, ए और उ मिलकर ओ शब्द बनाएँगे, ये भी गुण संधि के नियम से आनंदोत्कर्ष, ये भी सही है। अर्थात ये तीनों सही हैं तो ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। नवोन्मेष शब्द का संधि विच्छेद होगा। ये देखिए नवोन्मेष, नव शब्द को मैंने यहाँ से पृथक किया, बचा ओन्मेष, और ए के बाद ऐसा कौन सा वर्ण आए कि ओ हो जाए, ओ का परिवर्तन उ के स्थान पर होता था। हमने पढ़ा था गुण स्वर संधि के नियम में कि ए आ के बाद उ हो तो उ का परिवर्तन ओ में, ए आ के बाद ई हो तो ई का परिवर्तन ए में हो जाता है। तो ओ के स्थान पर उ कर दें, उ कर देंगे तो शब्द बनेगा उन्मेष, और नव है ही सही, तो शब्द पर संधि विच्छेद होगा नव धन उन्मेष, जो कि है ऑप्शन नंबर ए में, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से शब्द का संधि विच्छेद सही नहीं है? प्राणोत्सर्ग, प्राणधन उत्सर्ग, उ का ओ हो जाएगा, बिल्कुल सही है। महोदय में महाधन उदय, उ का ओ हो जाएगा, बिल्कुल सही है। स्वोपार्जित, स्वधन उपार्जित, ए के बाद ओ है तो ओ हो जाएगा, बिल्कुल सही है। लेकिन स्वोद्देश्य, यहाँ पर स उद्देश्य होना चाहिए था, देखिए इसका सही बनेगा स उद्देश्य, ये इसका सही संधि विच्छेद है, ये वाला गलत है और हमें गलत ही छांटना था, तो आंसर ये होगा option number D. Next question है, वर्षा, वर्षार्तु शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। वर्षार्तु का सही संधि विच्छेद होगा। देखिए वर्षा धन ऋतु ये शब्द होता है, ये संधि विच्छेद होता है इसका, तो री का अर हो जाता है, लेकिन ये अपवाद है, स्वर संधि का अपवाद है, इसकी हमने चर्चा भी की थी। तो इससे शब्द बनेगा वर्षार्तु, तो ये अपवाद हो जाएगा और आंसर होगा इसका वर्षा धन ऋतु, पहला वाला ऑप्शन। ये अपवाद है स्वर संधि का। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से गलत संधि विच्छेद का चयन करें। चार संधि विच्छेद है जिनमें से एक गलत है अथवा सभी सही भी हो सकते हैं। देखिए कण्व धन ऋषि, ए या आ के बाद री हो तो अर हो जाता है और अर होकर सी में जुड़ेगा तो कण्व ऋषि बन जाएगा, बिल्कुल सही शब्द है। इसी तरह ब्रह्मर्षि बन जाएगा और इसी तरह सप्तर्षि बन जाएगा, अर्थात ये तीनों ही सही हैं, तीनों ही गुण स्वर संधि के उदाहरण हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, वृद्धि स्वर संधि का उदाहरण है। एक धन एक, अतिधन अंत, मृत्यु उपरांत, केवल ए व ब, यानी कि ए व ब दोनों आंसर हों। देखिए प्रथम पद के अंत में ए है, द्वितीय पद के प्रारंभ में ए है, ए और ए मिलकर आई बनाएँगे तो एक एक बन जाएगा, ये वृद्धि संधि कहती है। तो ये एग्जाम्पल तो है। अतिधन अंत, ई के बाद असमान स्वर है, ये यण संधि में चला जाएगा। ई के बाद असमान स्वर हो तो ई का परिवर्तन ये में हो जाएगा और शब्द बनेगा अत्यंत। मृत्यु उपरांत, मृत्यु धन उपरांत, प्रथम पद के अंत में उ है, द्वितीय पद के प्रारंभ में उ है, समान वर्ण है तो दीर्घ स्वर संधि होगी यहाँ पर। इसमें दीर्घ संधि है, इसमें यण संधि है, इसमें वृद्धि संधि है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। गुण स्वर संधि का उदाहरण है वाचेतर, शब्देतर, साहित्येतर, ये सभी। ये देखिए वाच धन इतर, ए के बाद ये देखिए मैं लिख ही देता हूँ, वाच धन इतर, ये इसका संधि विच्छेद होगा पहले वाले ऑप्शन का। दूसरे वाले ऑप्शन का संधि विच्छेद होगा शब्द धन इतर, शब्द धन इतर, और तीसरे वाले का होगा साहित्य धन इतर। तीनों में ए के बाद ई है, ए के बाद ई है, ए के बाद ई है और ई का ए हो जाएगा, जो कि सही है। तो ये तीनों ही गुण स्वर संधि के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नील धन उत्पल का संधि विच्छेद होगा। प्रथम पद के अंत में ए, द्वितीय पद के प्रारंभ में उ है, ए और उ मिलकर ओ बनाएँगे तो ओ लय में जुड़ेगा तो लो बन जाएगा, नीलोत्पल शब्द बनेगा नीलोत्पल, जो कि ऑप्शन नंबर ए में ही है। तो इसका right answer option number A होगा। ये गुण स्वर संधि के नियम से हुआ है। क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है भयाक्रांत शब्द का संधि विच्छेद होगा। भयाक्रांत, ये देखिए भय, भय धन आक्रांत, ये शब्द होता है, ये संधि विच्छेद होता है। ए के बाद आ है, समान स्वर है तो दीर्घ हो जाएगा आ, शब्द बनेगा भयाक्रांत।
इस तरह भी समझ सकते हैं। भय को मैंने यहाँ से पृथक किया था और शब्द यहाँ पर आक्रांत शेष बचा था, तो यहाँ ऑप्शन नंबर भयाक्रांत ये गलत हो गया, भय आक्रांत ये सही हो गया। ऑप्शन नंबर बी इसमें राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह। ये देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह, दीर्घ संधि के उदाहरण है। त्रिपुरारी पहला शब्द है त्रिपुरारी, त्रिपुर का अरि शत्रु, त्रिपुरारी हो जाएगा। ए और ए मिलकर आ बनाया है दीर्घ संधि के नियम से, तो पहले में दीर्घ संधि है। दूसरे में जनार्दन, जन धन आर्दन, ए के बाद आए तो समान स्वर है, आ हो जाएगा, जनार्दन हो जाएगा। मुरारी में मुरधन अरि, तो मुरारी शब्द बन जाएगा। ए बी सी तीनों ही सही हैं, तो right answer option number D होगा। तीनों ही दीर्घ संधि के नियम से हुए हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सही संधि विच्छेद का चयन करें। ये देखिए, कुश धन आसन, फल धन आहार, छात्र धन आवास, ये तीनों यदि सही है तो ऑप्शन नंबर डी होगा। ये देखिए, कुश धन आसन से कुशासन शब्द बनेगा, बिल्कुल सही है। फल धन आहार से फलाहार शब्द बनेगा और छात्र धन आवास से छात्रावास शब्द बनेगा, तो ये सभी सही हो जाएंगे। पहला दीर्घ संधि के नियम से बनेगा, ए के बाद आओ तो दीर्घ हो जाता है, ए के बाद आओ तो दीर्घ हो जाता है, ए के बाद आओ तो दीर्घ हो जाता है, तीनों में ही दीर्घ स्वर संधि है। ये भी हम साथ के साथ क्लियर कर रहे हैं। ये क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, प्रतीक्षा शब्द का संधि विच्छेद होगा। प्रतीक्षा, प्रति धन इच्छा, ये इसका सही संधि विच्छेद होगा। इच्छा में बड़ी ही ई आती है, ये ध्यान रखना है। ये देखिए यहाँ पर ऑप्शन भी है छोटी ई वाला, लेकिन हमें भ्रमित नहीं होना है। इच्छा, ईक्षण, इन सभी में बड़ी ई आती है, तो पहले वाला राइट आंसर होगा। ई और ई मिलकर, ई और ई मिलकर दीर्घ ई बनाएंगे, दीर्घ स्वर संधि के नियम से प्रतीक्षा बनाएं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं, दीर्घ संधि का उदाहरण है द्राक्षावलेह, दीक्षांत, शोकातुर। ये देखिए द्राक्षावलेह ये शब्द है, द्राक्षा धन अवलेह दीर्घ संधि के नियम से हुआ है। दीक्षा धन अंत, दीक्षा अंत, प्रथम पद के अंत में आ है, फिर ए है, आ और ए मिलकर आ बनाएंगे तो दीक्षांत बन जाएगा। शोकातुर में शोक धन आतुर होगा इसका संधि विच्छेद, शोक धन आतुर।
प्रथम पद के अंत में ए है, द्वितीय पद के प्रारंभ में आ है, ए और आ मिलकर दीर्घ स्वर बनाएँगे तो ये भी दीर्घ संधि के नियम से हुआ है। तो ये सभी उदाहरण दीर्घ संधि के हैं, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। असत्य कथन का चयन कीजिए। पहला ऑप्शन है ए या आ के पश्चात ए या आ से दीर्घ बनता है, बिल्कुल सही बात है। ए या आ के बाद ए या आए तो दीर्घ आ हो जाता है। उ और उ के पश्चात उ अथवा उ होने पर दीर्घ उ बनता है, ये भी बात बिल्कुल सही है, दीर्घ संधि का नियम है। ऐसा दीर्घ में होता है, बिल्कुल होता है, सभी सही हैं, सभी सही हैं। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। ये देखिए एक और क्वेश्चन, व्यर्थ शब्द में किन वर्णों की संधि हुई है? व्यर्थ शब्द में किन वर्णों की संधि हुई है? व्यर्थ का संधि विच्छेद करना होगा हमें। यह दिख रहा है, यह परिवर्तन होता है यण संधि में और यह आता है ई के स्थान पर, तो यह को ई में परिवर्तित किया, शब्द बचा यहाँ से अर्थ, क्योंकि यह अधूरा था, ई का परिवर्तन हलंत युक्त यह में होता है, आधे यह में होता है, तो ए यहाँ से बचेगा जो कि अर्थ में बदल जाएगा। यह का परिवर्तन ई में कर दिया, वह अधूरा बचा है, वह में ई जुड़ा वी हो गया और अर्थ, ये इसका संधि विच्छेद हुआ है। तो इनमें किन किन वर्णों की संधि हुई है? वह में ई है और यहाँ ए है, ई और ए प्रथम पद के अंत में ई, द्वितीय पद के प्रारंभ में ए, जो कि असमान स्वर है यण संधि के नियम से, तो ई का परिवर्तन यह में हुआ है। तो संधि किन किन की हुई है? ई और ये की हुई है, ई और ए की हुई है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रमाण में कौन सी संधि है? ये बैंक परीक्षा 2002 का क्वेश्चन था, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी अच्छा है, कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है, प्रमाण में कौन सी संधि है। व्यंजन संधि की जब हमने चर्चा की थी तो हमने बताया था कि व्यंजन संधि के नियमों में एक नियम ये था कि प्रथम पद के प्रथम पद में कहीं पर भी र, छ, त्र, ज्ञ आदि शब्दों और द्वितीय पद में द्वितीय पद के अंत में न हो तो न का परिवर्तन ण में हो जाता है। प्र धन मान, ये इसका संधि विच्छेद हुआ प्रमाण का। प्रथम पद में र है, प्र में र है, द्वितीय पद के अंत में न है, तो न का परिवर्तन ण में कर देंगे, शब्द बनेगा प्रमाण। तो इसमें संधि कौन सी हुई? व्यंजन संधि का नियम लगाया हमने, तो व्यंजन संधि है। ग्राम सेवक परीक्षा 2010 का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सज्जन सज्जन का संधि विच्छेद होगा। सज्जन का संधि विच्छेद होगा।
देखिए, व्यंजन संधि की जब हमने चर, जब हमने चर्चा की थी तो हमने कुछ नियमों की चर्चा की थी वहाँ पर, और वो नियम थे, ये का एग्जाम्पल ये लिया था हमने। तय के बाद जय हो तो तय का परिवर्तन दय में हो जाएगा। किस नियम से? जसत संधि वाले नियम से, पहले वाले नियम से कचट तब का गजट दब हो जाता है। ये नियम देखा था ना हमने, वर्ग के प्रथम वर्ण का तृतीय वर्ण में परिवर्तन हो जाता है यदि द्वितीय पद के प्रारंभ में कोई भी घोष वर्ण हो और जय घोष वर्ण है तो तय का परिवर्तन दय में हो गया। एक और नियम देखा था हमने जो ये कहता था कि दय के बाद जय हो तो दय का परिवर्तन भी जय में हो जाता है, तो दय का परिवर्तन फिर जय में होगा और शब्द बनेगा सज धन जन, अर्थात सज्जन। तो इसके दो संधि विच्छेद हुए, सत धन जन और सद धन जन, दोनों ही ऑप्शन में मौजूद हैं, सद सद धन जन और सत धन जन। ये देखिए दोनों ऑप्शन में है, तो हमें सत धन जन को ज़्यादा प्रामाणिकता देनी होगी यहाँ पर, क्योंकि मूल शब्द सत है, अर्थात सत जन, सत धन जन सही आंसर होगा यहाँ पर। यदि सी ऑप्शन नहीं होता तो हम बी को मान सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सच्चिदानंद का संधि विच्छेद होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ये देखिए सत, तय का परिवर्तन च में हो जाएगा क्योंकि बाद में च है, इस तय का परिवर्तन द में हो जाएगा क्योंकि बाद में घोष वर्ण है, व्यंजन संधि के नियम से। देखिए सत धन चित धन आनंद, तय का परिवर्तन च में हो जाएगा क्योंकि तय के बाद च है, तय का परिवर्तन यदि बाद में घोष वर्ण है तो द में हो जाएगा। शब्द बनेगा सच, ये सच, सच बन गया, इसके बाद चिद बन गया और आनंद। सच्ची, द में आ जुड़ा दा बना नंद, सच्चिदानंद शब्द बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सदधन चित धन आनंद, तय का चय में परिवर्तन क्योंकि बाद में चय है, तय का दय में परिवर्तन क्योंकि बाद में घोष वर्ण है, और सच्चिदानंद शब्द बनेगा। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। बी बिल्कुल गलत दिख ही रहा है और सी बिल्कुल गलत दिख ही रहा है, जिसको नहीं पता वो भी इस प्रश्न को कर सकता है बिल्कुल तुक्का मार के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस शब्द में संधि नहीं संयोग है। देखिए दो काम होते हैं, एक तो होती है संधि, दो वर्णों की संधि होती है, दो वर्णों की आपस में जब संधि होती है तो कोई ना कोई विकार उत्पन्न होता है, लेकिन जब दो वर्ण पास पास आते हैं और कोई विकार उत्पन्न नहीं होता तो वह संधि नहीं संयोग होता है। तो हमने संयोग को जान लिया। संयोग होता है जब दो वर्ण पास आए और कोई परिवर्तन ना हो। अब देखिए कहाँ कहाँ परिवर्तन हुआ है, जहाँ जहाँ परिवर्तन हुआ है वहाँ तो संधि है, जहाँ परिवर्तन नहीं हुआ है वो संयोग है। तो दुष्कर्म में दुष उपसर्ग है, कर्म है, ज़्यादा सही ये है दूधन कर्म। उपसर्ग की दृष्टि से ये सही है, संधि की दृष्टि से ये सही है, दोनों ही अपने अपने जगह सही हैं। मातृ धन आज्ञा, री का परिवर्तन रे में हो जाएगा गुण संधि के नियम से, तय में रे जुड़ेगा तो त्रय संयुक्त वर्ण बन जाएगा और त्रय में आ जुड़ेगा तो त्रा बन जाएगा, शब्द बन जाएगा मात्राज्ञा। बिल्कुल सही है, दूसरे वाला भी, पहले वाले में भी संधि है, दूसरे वाले में भी संधि है। तीसरा है उल्लेख, उत धन लेख, तय या दय के बाद लय हो तो तय का परिवर्तन लय में हो जाता है, ये हमने व्यंजन संधि के नियम में पढ़ा था। तो तय का परिवर्तन लय में होगा तो उल्लेख शब्द बन जाएगा, अर्थात यहाँ पर भी संधि है। तीसरा है प्रति धन ज्ञा, ज्ञा का मतलब होता है जानना, सीधा जुड़ा है, यहाँ पर कोई परिवर्तन नहीं हुआ, प्रतिज्ञा शब्द बना है, तो चूंकि कोई परिवर्तन नहीं हुआ तो यहाँ पर संयोग है न कि संधि, तो right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उद्धरण का संधि विच्छेद होगा। पहले वाले ऑप्शन को ही देख लेते हैं, उत धन हरण, ये देखिए तय का दय में परिवर्तन हो जाएगा क्योंकि है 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 घोष वर्ण है, तो जैसा तो संधि वाले पहले वाले नियम से व्यंजन संधि के व्यंजन संधि वाले पहले नियम से तय का दय में परिवर्तन हो जाएगा, वर्ग के पहले वर्ण का तृतीय वर्ण में परिवर्तन हो जाएगा, शब्द बन गया उद। एक और नियम था व्यंजन संधि का जिसमें है का परिवर्तन ध में हो रहा था। यदि प्रथम पद के अंत में तय हो, द्वितीय पद के प्रारंभ में है हो, तो है का परिवर्तन ध में हो जाएगा, तो शब्द बन जाएगा धरण। अब ये ध नीचे चला जाएगा, शब्द बन गया उद्धरण। यहाँ पर ध पूरा है, द अधूरा है, ये ध्यान रखना। तो राइट आंसर होगा उत प्लस हरण वाला ही। मूल शब्द देखिए धरण भी दिया हुआ है यहाँ पर, लेकिन मूल शब्द हरण है, तो right answer option number A को मानना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सप्तर्षि का संधि विच्छेद होगा।
सप्तर्षि। गुण संधि में हमने पढ़ा था कि ए के बाद अगर री हो तो री का परिवर्तन अर में हो जाता है। वही काम यहाँ पर हुआ है, सप्त धन ऋषि। विसर्ग संधि नहीं है यहाँ पर, विसर्ग का परिवर्तन र में नहीं हुआ है, बल्कि री का परिवर्तन अर में हुआ है, तो शब्द बन गया सप्तर्षि। री अर में बदला, तय में जुड़ेगा तो सप्तर्षि बन जाएगा। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरद प्लस चंद्र से कौन सा शब्द बनेगा? देखिए शरद चंद्र, तय का परिवर्तन द में, जसत्व वाले जसत्व संधि वाले नियम से, लेकिन वहां पर एक कंडीशन ये भी थी कि द्वितीय पद के प्रारंभ में कोई भी घोष वर्ण होना चाहिए। घोष वर्ण वर्ग के तीसरे, चौथे और पांचवें वर्ण होते हैं। च वर्ग का पहला वर्ण है तो ये घोष वर्ण नहीं है, तो इसका तय का परिवर्तन द में तो कतई नहीं हो सकता, ये गलत हो गया। शरद प्लस चंद्र, ये भी इससे से मिलता जुलता है, ये बिल्कुल गलत हो गया। एक और नियम था व्यंजन संधि में कि तय के बाद च हो तो तय का परिवर्तन च में हो जाता है। बिल्कुल दोनों कंडीशन फॉलो हो रही हैं, तो तय का परिवर्तन च में करेंगे तो शब्द शरद चंद्र बन जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामायण का संधि विच्छेद होगा। देखिए रामायण की शब्द, रामायण शब्द की चर्चा हमने पिछली वीडियो में भी की थी। राम धन अयन शब्द होता है, दो संधि होती हैं, दीर्घ स्वर संधि भी है और व्यंजन संधि भी है। राम धन अयन ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है। प्रथम पद के अंत में ए है, द्वितीय पद के प्रारंभ में ए है, ए और ए मिलकर आ बना देंगे, यहाँ तक कोई दिक्कत। एक काम तो यह हो गया कि मैं का आ हो गया, दूसरा काम ये करना है न का ण में परिवर्तन करना है। तो न का ण में परिवर्तन हुआ है व्यंजन संधि के नियम से। व्यंजन संधि में हमने पढ़ा था कि प्रथम पद में कहीं पर भी र हो तो द्वितीय पद के अंत में स्थित न का ण में परिवर्तन हो जाएगा और शब्द बन जाएगा रामायण। दो काम हुए यहाँ पर, रामधन अयन। देखिए ए और ए मिलकर आ बना देंगे तो रामायण शब्द बनेगा। एक, एक तो ये स्टेप होगा दीर्घ संधि से, ये तो दीर्घ कार्य कर दिया। और एक है व्यंजन संधि, उसका नियम लगा प्रथम पद में र है, द्वितीय पद के अंत में न है, तो न का परिवर्तन न में कर देंगे, तब जाकर शब्द बनेगा रामायण। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। प्रत्येक में संधि है, प्रत्येक का संधि विच्छेद होता है प्रतिधन एक, प्रत्येक का प्रतिधन एक संधि विच्छेद होता है।
प्रतिधन एक संधि विच्छेद होगा। और ई के बाद असमान स्वर हो तो ई का परिवर्तन ये में हो जाएगा। तय अधूरा है, ये में ए जुड़ेगा तो एक, इस तरह से ये शब्द बन जाएगा। ई का परिवर्तन ये में हुआ है यण संधि के नियम से, तो प्रत्येक में होगी यण संधि, ऑप्शन नंबर बी। निश्चल में कौन सी संधि है? देखिए, एक विसर्ग संधि हमने जब पढ़ी थी तो वहाँ पर एक नियम पढ़ा था कि नी धन चल, विसर्ग का परिवर्तन स में हो जाएगा, विसर्ग का परिवर्तन स में हो जाएगा तो शब्द बन जाएगा निश्चल, विसर्ग संधि के नियम से। तो निश्चल में विसर्ग संधि हुई। तथापि में संधि है, तथा धन अपि, दीर्घ कार्य हुआ है तो दीर्घ संधि है, साधारण सा प्रश्न है। दिगंबर में संधि है, देखिए दिगंबर शब्द को देखते हैं। एक नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिगंबर में संधि है। दिगंबर का संधि विच्छेद करते हैं पहले। संधि को पहचानने के लिए आपको संधि विच्छेद करना ही पड़ेगा। दिक प्लस अंबर इसका संधि विच्छेद होगा। प्रथम पद के अंत में क है, वर्ग का पहला व्यंजन। द्वितीय पद के प्रारंभ में ए है, ए स्वर है और स्वर सारे के सारे घोष होते हैं, तो क के बाद घोष वर्ण आए, वर्ग के पहले व्यंजन, वर्ग के पहले व्यंजन के बाद घोष वर्ण आए तो वर्ग का तीसरा वर्ण हो जाता है, कचट तबका गजट दब हो जाता है, तो क का परिवर्तन क ख ग में हो जाएगा। दिग प्लस अंबर, अंग जब ग में जुड़ेगा तो शब्द बनेगा दिगंबर। तो प्रश्न था कि कौन सी संधि है, तो यहाँ पर व्यंजन संधि का नियम लगा है तो व्यंजन संधि होगी, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। मनोहर में कौन सी संधि है? मने धन हर, उ तो विसर्ग संधि, विसर्ग संधि का एक नियम हमने पढ़ा था जहाँ विसर्ग का परिवर्तन ओ में हो रहा था, विसर्ग का परिवर्तन ओ में हो जाएगा तो शब्द बनेगा मनोहर। तो मनोहर में कौन सी संधि हुई? विसर्ग संधि। एक शब्द है यशोगान का संधि विच्छेद होगा, यहाँ पर भी विसर्ग उत विसर्ग संधि हुई है और विसर्ग का परिवर्तन ओ में हुआ है, संधि विच्छेद होगा, संधि विच्छेद होगा यश धन गान। ये देखिए ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस शब्द में संधि नहीं है? देखिए नमस्ते में नम है धनते, नम है धनते, विसर्ग का सह में परिवर्तन तो संधि है, विसर्ग संधि है नमस्ते में। उन्नति में उत प्लस नति, तय के बाद पंचम वर्ण है तो तय का परिवर्तन पंचम वर्ण नय में हुआ है तो व्यंजन संधि है यहाँ पर भी, उन्नति में भी। पराजय में पराधन जय होता है, यहाँ पर संयोग का कार्य हुआ है, अभी देखा था हमने संयोग का कार्य, कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। नयन में ने धन अन अयादि संधि है, तो राइट आंसर होगा पराजय, यहाँ पर संधि नहीं संयोग है। यशोदा में संधि है, यशोदा यशय धन यशय धन दा, यश को देने वाली। विसर्ग का परिवर्तन ओ में होगा तो शब्द बनेगा यशोदा, और चूंकि विसर्ग का परिवर्तन हुआ है तो संधि भी विसर्ग होगी, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पवित्र का संधि विच्छेद होगा। पोधन इत्र, पेधन इत्र, पौधन अत्र, पौधन इत्र। अयादि संधि हमने जब पढ़ी थी तो हमने देखा था कि ए आई ओ औ के बाद असमान स्वर आए तो इनका परिवर्तन क्रमशः अय आय अव और आओ में हो जाता है। अब यहाँ पर पवित्र में वह अर्थात अव में परिवर्तन हुआ है, इतना पता लग रहा है, अर्थात अव में परिवर्तन हुआ है, और अव किसके स्थान पर आता है? ओ के स्थान पर। तो प में ओ जोड़ा तो बना पो, प में ओ जोड़ा तो बना पो, और शेष रहा इत्र, तो ये इसका संधि विच्छेद होगा। पूछा है हमसे संधि विच्छेद, तो ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तन्मय का संधि विच्छेद होगा। तत् धन में, तय के बाद में तय का पंचम वर्ण में परिवर्तन होगा तो न आ जाएगा, क्योंकि तय का पंचम वर्ण नहीं है, तय थे दे दे न, तो तय का परिवर्तन पंचम वर्ण न में होगा, शब्द बना तन्मय। इस तरह भी लिख सकते हैं तन्मय को। ये रहा तत् धन में तन्मय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृट धनमय का संधि विच्छेद होगा। टय के बाद पंचम वर्ण है, यही कार्य हुआ है, तो टय का परिवर्तन पंचम वर्ण में हो जाएगा, और टय का पंचम वर्ण ण होता है, ये वाला ण होता है पंचम वर्ण, ट ठ ड ड ण, ये वाला ण होता है, तो मृण धन में ये शब्द बनेगा, और ये है ऑप्शन नंबर सी में, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। एक है अशुद्ध शब्द का चयन करें। AGRICULTURE SUPERVISOR के सिलेबस में शब्द शुद्धि जो टॉपिक है वो इसी तरह से धीरे धीरे क्लियर होगा। कुछ विशिष्ट नियम भी हैं, इनके अतिरिक्त संधि, समास आदि की जानकारी होनी चाहिए। देखिए वहाँ से किस तरह से प्रश्न बना है। चार शब्द हैं, उनमें से एक अशुद्ध है, तीन शुद्ध है, उसकी पहचान करनी है हमें संधि के नियमों को लगाकर। देखिए तथैव में, तथैव में तथा धन एव, दीर्घ वृद्धि संधि का कार्य हुआ है। ए के बाद देखिए तथैव को मैं लिख ही देता हूँ, देखिए तथा तथा धन है, आ के बाद ए है, वृद्धि संधि के नियम से ए आ के बाद ए हो तो आई में परिवर्तन हो जाएगा, तथा बिल्कुल सही है। तथा धन अपि, तथापि शब्द बन जाएगा, आ के बाद ए समान वर्ण है तो आ में परिवर्तन। तदाकार तदोपरांत, तदाकार में तद धन आकार, ये भी सही है। तदोपरांत तत् धन उपरांत, ये इसका संधि विच्छेद होगा। तो तय का परिवर्तन द में हो जाएगा, तद धन उपरांत। अब ए के बाद ओ होता तो ओ में परिवर्तन हो जाता, लेकिन यहाँ ए है ही नहीं, यहाँ तो ये हलंत है, तो द में उ जुड़ेगा न कि ओ होगा, शब्द बनेगा तदुपरांत। तो तदुपरांत शब्द सही है, तदोपरांत शब्द गलत है और हमें गलत पहचानना था तो आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईश्वर इच्छा में संधि है। ईश्वर इच्छा का संधि विच्छेद होता है ईश्वर धन इच्छा, ईश्वर की इच्छा। ए के बाद ई है तो गुण संधि के नियम से ई का परिवर्तन ए में हो जाएगा, रे में ए जुड़ेगा तो रे बन जाएगा और शब्द बन जाएगा ईश्वर इच्छा। प्रश्न था ईश्वर इच्छा में कौन सी संधि है, ए ई मिलकर ए हुए हैं गुण संधि के नियम से, तो संधि होगी गुण। अंतिम प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किस वर्ग में सभी व्यंजन संधि के उदाहरण हैं। देखिए सभी शब्दों के टुकड़े करते जाएँगे। इस तरह के प्रश्न आजकल के एग्जाम्स में ज़्यादा देखने को मिलते हैं, काफ़ी पेचीदा प्रश्न कह सकते हैं इसे। सभी शब्दों के संधि विच्छेद होने चाहिए, संधि विच्छेद होने के बाद संधि की पहचान भी होनी चाहिए कि व्यंजन संधि है या नहीं। देखिए अजंत में अच धन अंत होगा संधि विच्छेद। अच प्रत्याहार होता है संस्कृत में, स्वर आते हैं अच प्रत्याहार के अंतर्गत, अर्थात स्वर हो जिनके अंत में वो अजंत होंगे। तो च का परिवर्तन जय में हुआ है तो व्यंजन संधि है। ऋग्वेद में ऋक धन वेद, क क के बाद घोष वर्ण है तो क का परिवर्तन ग में हो जाएगा, ऋग्वेद बन जाएगा। उन्नति में उत धन नति, सॉरी उन्नत है, उत धन नत, तो तय के बाद पंचम वर्ण है तो तय का परिवर्तन पंचम वर्ण न में हो जाएगा और शब्द बन जाएगा उन्नत। तो पहला ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें सारे एग्जाम्पल व्यंजन संधि के हैं। इसके अलावा देखते हैं बाकी में, देखिए यहाँ सरोज गड़बड़ कर रहा है, सरोज में व्यंजन संधि नहीं है, यहाँ पर तथैव में स्वर संधि दिख रही है, सुरेश में स्वर संधि दिख रही है, तो ये गलत हो गए तीनों। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। तीनों शब्दों के टुकड़े हमने जान लिए हैं किस किस तरह से परिवर्तन हुआ है। अचदन अंत से अजंत बना है, ऋगधन वेद से ऋग्वेद बना है, उत्प्लस नत से उन्नत बना है, उन्नति उत्प्लस नति से बनती है। तो ये थे आज के प्रश्न संधि के। नेक्स्ट वीडियो में हम समास की क्लास प्रारंभ करने जा रहे हैं। यदि ये प्रश्नावली आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक अवश्य करें। धन्यवाद।